हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो बच्चों, पिछले क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? कारक पढ़ा था, ठीक है? तो वो समाप्त हो गया था। आज से नया टॉपिक जो है वो पढ़ेंगे हम लोग, क्रिया। क्या? क्रिया। क्रिया का जो सामान्य अर्थ है बच्चों वो क्या है? काम करना, कोई काम करना, ठीक है। चलिए परिभाषा देखते हैं क्या है क्रिया की। जिस शब्द से जिस शब्द से किसी काम का करना अथवा होना पाया जाता है उसे क्रिया कहते हैं। मतलब कोई शब्द है, ठीक है, वो क्या बता रहा है कि कोई काम हो रहा है, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? क्रिया कहेंगे। देखिए, क्रिया शब्द का अर्थ क्या है? काम है, ठीक है। ये समझने के लिए है कि क्रिया शब्द का अर्थ क्या है? काम है। कोई शब्द है जो काम को, मतलब क्या है, किसी काम का करना या होना आपको बोध कराए, कि किसी शब्द से आपको ये प्रतीत हो कि कोई काम हो रहा है या हो चुका है या हो रहा है, ये आप उसको क्या कहेंगे? क्रिया कहेंगे, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, रश्मि को दौड़ना पसंद है, ठीक है, रश्मि हमारी क्या है? संज्ञा है। फिर दौड़ना पसंद है उसको, तो यहाँ पे क्रिया हो रही है, वो कोई काम कर रही है। रश्मि क्या कर रही है? दौड़ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे इस वाक्य में क्रिया क्या हो गया? दौड़ना। यानी कि रश्मि कौन सा काम कर रही है? वो क्या कर रही है? वो दौड़ रही है, ठीक है। मोहन पुस्तक पढ़ता है, ठीक है, मोहन पुस्तक पढ़ता है। मोहन क्या कर रहा है? कोई काम कर रहा है मोहन? कौन सा काम कर रहा है बच्चों? पढ़ रहा है। क्या पढ़ रहा है? पुस्तक। तो ये पढ़ना क्या हो गया हमारा? क्रिया। यानी कोई काम जो हम लोग कर रहे हैं वही हमारा क्रिया हो गया, ठीक है। अब देखिए ऐसे, तनु का भोपाल जाना तय है, जाना, ठीक है, ये जाना क्या हुआ? क्रिया। अर्थात क्रिया का उदाहरण क्या होता है? आना, जाना, खाना पीना, नहाना, खेलना, कूदना, बैठना, उठना, जो भी सारे काम हो वो हम लोग किसके अंतर्गत रखेंगे? क्रिया के अंतर्गत, ठीक। अब आगे चलते हैं। ये देखिए धातु। धातु क्या होता है बच्चों? जिस मूल शब्द से, मूल शब्द से ही ना बाकी सारे शब्दों की उत्पत्ति हुई है। जब हम लोग आपको शब्द बता रहे थे तो आपको पढ़ाए थे ना, हाँ वही वही चीज है कि जिस मूल शब्द से क्रिया बनती है उसे हम लोग क्या कहते हैं? धातु कहते हैं। यानी मूल शब्द को ही हम लोग क्या कहेंगे? धातु कहेंगे। जैसे दौड़, दौड़ क्या है हमारा मूल, ये क्या है? मूल शब्द है। मूल शब्द हम आपको बताए थे ना कि उसको उसको तोड़ा नहीं जाता है, वो स्वतंत्र होते हैं, ठीक है। देखिए जैसे दौड़, जा, खेल, इन्हीं में क्या, इन्हीं शब्द से क्या होता है? क्रिया बनती है। अब देखिए कैसे धातु के अंत में ना जोड़ देने से जो शब्द बनता है उसे हम लोग क्या कहेंगे? क्रिया का साधारण रूप। जैसे दौड़ है, एग्जाम्पल लीजिए, दौड़ है, ठीक है, क्या कह रहा है, धातु के अंत में ना, ना जोड़ देने पे जो बनता है उसको हम लोग क्या कहेंगे, क्रिया का साधारण रूप कहेंगे। ठीक है, यानी हमारा ये दौड़ क्या है बच्चों, ये हमारा मूल धातु है। ठीक है, उसमें अगर ना हम लोग ऐड कर दिए तो ये क्या बन गया, क्रिया का साधारण रूप। देखिए जैसे दौड़ से दौड़ना, जा, जा क्या है, इसको हम लोग खंडित नहीं कर सकते, ये मूल शब्द है। ठीक है, ये स्वतंत्र है, तो जा से जाना यानी ना लग गया तो ये हमारा क्या हो गया, क्रिया हो गया। खेल, खेलना ना है, यहाँ पे भी ना है, यहाँ पे भी ना है, तो मूल, मूल शब्द मतलब धातु के अंत में, मूल शब्द यानी धातु, तो धातु के अंत में ना जोड़ देने से क्या बन जाता है, क्रिया का साधारण रूप बन जाता है। ठीक है, अब आगे चलते हैं, धातु के भेद देखते हैं। ठीक है, तो धातु के कितने भेद हैं, दो भेद हैं। कौन कौन से, मूल धातु और यौगिक धातु। मूल धातु ये स्वतंत्र होती हैं, अभी मैंने बताया कि मूल धातु क्या होती हैं, स्वतंत्र होती हैं, इन्हें किसी, ये जो है ये इनका, ये किसी के सहारे नहीं होती हैं। स्वतंत्र वही ना जो आप किसी के सहारे ना रहो, अर्थ यही है। तो जैसे खा, खा क्या है, किसी के सहारे है नहीं है। खा, पी, देख, उठ, पढ़, ये सब क्या है, स्वतंत्र धातु के अंतर्गत आती हैं चीजें। वहीं यौगिक धातु क्या होती है, ये स्वतंत्र नहीं होती, यौगिक यानी मिश्रण। ठीक है, इनका निर्माण किसी प्रत्यय के योग से होता है। प्रत्यय क्या होता है बच्चों, जो बाद में लगता है। ठीक है, तो यानी कोई जो धातु है यानी जो शब्द है वो मूल शब्द है, उसके बाद अगर कोई शब्द जुड़ जाता है यानी दो शब्द हो गए तो वो क्या हो गया, यौगिक हो गया। और यही यौगिक हमारा क्या कहलाता है, यौगिक धातु होता है। देखिए जैसे खाना से खिलाना, ये खाना क्या है, क्रिया है। ठीक है, ये ठीक है, ये स्वतंत्र नहीं होती, इनका निर्माण किसी प्रत्यय के योग से होता है। यहाँ पे देखिए प्रत्यय लग रहा है, आना, खिलाना, खाना से खिलाना, पढ़ना से पढ़ाना, तो क्या है ये स्वतंत्र नहीं है, इनका निर्माण क्या है, किसी प्रत्यय के योग से हो रहा है। तो याद रखिए धातु कितने प्रकार के हैं, दो प्रकार के, कौन कौन से, मूल धातु और यौगिक धातु। मूल धातु क्या होती हैं, वे धातुएं जो स्वतंत्र होती हैं, जैसे खा, पी, देख, उठ, पढ़ आदि, मतलब आदि मतलब कुछ भी, ठीक है, इस तरीके ऐसे कुछ भी, ऐसे नहीं कि कुछ भी आप देखना पढ़ना नहीं, खा पी देख आदि। ठीक, यौगिक धातु वे स्वतंत्र नहीं होती हैं, इनका निर्माण किससे होता है, किसी प्रत्यय के योग से। ठीक है, यानी कोई शब्द है उसके साथ प्रत्यय अगर जुड़ गया वो क्या बन गया, यौगिक धातु बन गया। ठीक, अब आज चलते हैं यौगिक धातु के भी तीन प्रकार हैं। जैसे हम लोग धातु के दो प्रकार देखे, वैसे यौगिक धातु के केवल यौगिक, मूल धातु नहीं, केवल यौगिक धातु के तीन प्रकार हैं। क्या क्या है? पहला क्या है? प्रार्थक क्रिया या धातु, धातु, ठीक है। तो क्या है? प्रार्थक क्रियाएं अकर्मक एवं सकर्मक दोनों क्रियाओं से बनती हैं। अकर्मक और सकर्मक क्या होता है? अकर्मक मतलब जिसमें कर्म ना हो, सकर्मक जिसमें कर्म हो, ठीक है। आना जाना जोड़ने से प्रथम पर्यार्थक एवं वाना जोड़ने से द्वितीय पर्यार्थक रूप बनते हैं। नहीं समझ में आया, ठीक है। देखिए क्या है ये, उठ क्या है, दे कर, ये क्या है बच्चों, ये हमारा मूल धातु है। मूल धातु में ना वाना जोड़ देते हैं तो हमारा क्या बन जाता है, प्रेरणार्थक, प्रेरणा देना। प्रेरणार्थक मतलब किसी को वो करवाना, ठीक है, मतलब प्रेरणा देके करवाना। क्या है, उठाना, उठवाना, किसी के द्वारा ही ये काम होगा, ठीक है। जैसे देना, दिलाना, दिलवाना, ना आ रहा है वाना आ रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा प्रथम पर्यार्थक और वाना क्या होगा, द्वितीय प्रेरणार्थक क्रियाएं या रूप, ठीक है। करना, कराना या करवाना, यानी किसी और से करवाना, ठीक है। चलिए आगे दूसरा क्या है, यौगिक क्रियाएं क्या होती हैं, दो या दो से अधिक धातुओं के संयोग से, ठीक है, दो या दो से अधिक धातुओं, याद रखिएगा मूल धातु नहीं बोल रहा है, केवल धातु बोल रहा है। तो दो या दो से अधिक धातुओं के संयोग यानी मिलने से यौगिक क्रिया बनती है, ठीक है। दो धातुओं के मिलने से क्या बनता है, यौगिक क्रिया बनती है। देखिए कैसे, रोना धोना ये अलग है, ये अलग है धातु, दोनों मिला तो क्या हो गया, ये हमारा मिश्रण हो गया, यौगिक हो गया। रोना धोना, उठना बैठना, चलना फिरना, खा लेना, उठ बैठना और उठ जाना, ये क्या है बच्चों, ये किसके एग्जाम्पल हैं, यौगिक धातु के, सॉरी यौगिक धातु या यौगिक क्रिया। उसके बाद नाम धातु क्या होता है, संज्ञा या विशेषण से बनने वाली धातु को हम लोग क्या कहते हैं, नाम धातु कहते हैं। संज्ञा या संज्ञा या विशेषण, ठीक है, संज्ञा या विशेषण से बनने वाली धातु को हम लोग नाम धातु कहते हैं। देखिए जैसे गाली, गाली विशेषता है, गाली से गरियाना, ये गरियाना वर्ड क्या है बच्चों, ये नाम धातु है हमारा। ये किसका एग्जाम्पल है, नाम धातु का, ठीक है। वहीं लात से लतियाना, ये क्या है हमारा, क्रिया है। बात क्या है, विशेषण है, बात से बतियाना। वहीं गरम विशेषण है, गरम से गरमाना, तो ये गरमाना क्या हुआ हमारा, ना, नाम धातु हुआ। क्यों, क्योंकि ये विशेषण के साथ सहायता से बनती हैं। क्लियर हुआ? यौगिक क्या है, दो या दो से अधिक धातुओं के मिलने से बनती है। नाम धातु क्या है, संज्ञा या विशेषण के साथ बनती हैं। ठीक, उसके बाद चलते हैं क्रिया के प्रकार पे। इतना क्लियर हो गया, मतलब हम लोगों ने क्या पढ़ा अभी? क्रिया पढ़ लिया, उसके बाद धातु देखा, धातु के प्रकार देख लिए। अब चलते हैं क्रिया के प्रकार पे। ठीक है, तो क्रिया के कितने प्रकार है बच्चों? पहला क्या लिखा है? कर्म की दृष्टि से। कर्म यानी कोई काम हम लोग जो कर रहे हैं वो, ठीक है, उसकी दृष्टि से क्रिया कितने प्रकार की होती है? तो दो होती है, दो प्रकार की, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया क्या है? वाक्य में जिस क्रिया के प्रयोग में कर्म की अपेक्षा नहीं होती है, यानी कर्म की जरूरत नहीं होती है, कर्म का जुड़ाव नहीं होता है, उसको हम लोग क्या कहेंगे? अकर्मक क्रिया कहेंगे। ठीक है, जैसे कोई वाक्य है उसमें कर्म ना जुड़ा हो, ठीक है, कर्म क्या होता है कि प्रश्न पूछने पे अगर उत्तर, जैसे कौन क्या पूछने पे उत्तर मिल रहा है, वही हमारा क्या होता है? कर्म होता है। ठीक है, प्रश्न पूछने पे जो उत्तर मिलता है वही हमें वो क्या कहलाता है? कर्म कहलाता है। ठीक है, तो अकर्मक क्रियाएं वे क्रियाएं होती हैं जिनमें कर्म नहीं होते हैं, यानी कर्म की अपेक्षा नहीं होती है, उनकी उनको लिया नहीं जाता है। ठीक है, अब देखिए एग्जाम्पल, शीला हंसती है, शीला हंसती है, ठीक है, क्या है? कर्म नहीं है, ये क्या है? साधारण क्रिया, क्रिया कर रही है लेकिन उसके अलावा कोई कार्य नहीं है। जैसे बच्चा रो रहा है, रीता गई, गई, तो क्या है? कोई कर्म कर रही है? नहीं, वो साधारण सिंपल क्रिया ही कर रही है। ठीक है, जैसे शीला हंस, शीला हंसती है, बच्चा रो रहा है, ठीक है, वहीं रति गई। अब चलते हैं सकर्मक क्रिया पे। सकर्मक क्रिया क्या है? वाक्य में जिस क्रिया के प्रयोग में कर्म की उपे कर्म की अपेक्षा रहती है उसकी उपेक्षा नहीं की जाती है, यानी कर्म का प्रयोग होता है, कर्म जुड़ा होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे शीला ने सेब खाया, शीला ने क्या खाया? शीला ने क्या खाया? सेब खाया, यानी क्रिया कर रही है उसके साथ कर्म जुड़ गया। ठीक है बच्चों, वो क्या होगा? सकर्मक क्रिया होगा। जैसे सेब हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों? कर्म हो जाएगा। सेब क्या है? कर्म है। वही क्रिया क्या है? खाया। काम कर रही है, कुछ कर रही है, कार्य कर रही है, तो ये क्या हो गया हमारा क्रिया। ठीक है, ये क्या हो गया? क्रिया।
ठीक है, इतना क्लियर हुआ। अब यही हम लोगों ने अकर्मक क्रिया पे क्या देखा था कि क्रिया तो हो रही है लेकिन कर्म जो है वो नहीं है, कर्म जो है कर्म का जुड़ाव नहीं है। वहीं सकर्मक में क्या है, कर्म रहता है। जैसे मोहन पानी पी रहा है, पी रहा है ये क्या है, क्रिया है। पानी, पानी क्या है, कर्म है। ठीक, वहीं बालिका निबंध लिख रही है, ठीक, तो ये क्या है, लिखना क्या है, लिख रही है, ये क्या है, ये क्रिया है। क्या कर रही है, क्या लिख रही है, कोई काम कर रही है, तो उसको हम लोग बोलते हैं ये क्या है, निबंध लिख रही है। तो ये क्या हो गए बच्चों, सकर्मक क्रिया। अब आती है पहचान की, किसी वाक्य को देख के कैसे हम पहचानेंगे कि ये सकर्मक क्रिया है या अकर्मक क्रिया है। तो देखिए क्या है, क्रिया के साथ, ठीक है, क्रिया के साथ क्या, क्या अथवा किसको लगाकर, क्रिया के साथ क्या अथवा किसको लगाकर प्रश्न पूछने पे जो उत्तर मिलता है वो क्या कहलाता है, सकर्मक क्रिया। और अगर यदि उत्तर ना मिले तो वो क्या होता है, अकर्मक। अब देखिए जैसे क्या कहा है, क्रिया के साथ क्या लिख रही है, तो मिल रहा है निबंध लिख रही है। यहीं पे देखिए क्या उत्तर मिल रहा है, क्या हंस रही है, क्यों हंस रही है, मिल रहा है? नहीं, कोई कर्म नहीं जुड़ा है। गई है, कहाँ गई है, क्यों गई है, कुछ मिल रहा है? नहीं मिल रहा है। रो रहा है, क्यों रो रहा है, कोई कर्म नहीं है, कोई काम नहीं, मतलब ये क्या हो गया, हमारा उत्तर नहीं मिल रहा है, तो ये क्या हो गया, अकर्मक। वही उत्तर मिल रहा है, पी रहा, क्या पी रहा है, पानी पी रहा है, ठीक है, तो ये कौन सा वाक्य हो गया, ये हो गया हमारा सकर्मक क्रिया। ठीक है, क्या लिखा है, क्रिया के साथ क्या अथवा यानी प्रश्न, प्रश्न सूचक कोई भी शब्द पूछने पर जो उत्तर मिलता है, अगर यदि उत्तर मिल रहा है आपको तो वो सकर्मक होगा, उत्तर नहीं मिल रहा है तो अकर्मक होगा। गुड, आगे चलते हैं। सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं, अकर्मक के नहीं, सकर्मक क्रिया के क्या होते हैं, दो भेद होते हैं, एक अकर्मक क्रिया और दूसरा द्विकर्मक क्रिया। हालांकि अकर्मक क्रिया के भी भेद होते हैं, लेकिन आपको उतना डीपली नहीं जाना, जो इंपॉर्टेंट है वही हम आपको पढ़ा रहे हैं। ठीक है, तो ये क्या है, एक कर्मक और दूसरा द्विकर्मक क्रिया। एक कर्मक क्रिया क्या है, परिभाषा देखिए, जिस वाक्य में क्रिया के साथ एक कर्म प्रयुक्त हो, यानी कोई एक कार्य हो रहा हो, उसे हम लोग क्या कहेंगे, एक कर्मक। जैसे नाम से ही है, कोई एक ही कर्म हो रहा है। जैसे देखिए, माँ पढ़ रही है, माँ पढ़ रही है, यहाँ पे क्या हो रहा है, माँ जो है वो एक ही काम कर रही है। क्या कर रही है, माँ के द्वारा एक ही कर्म यानी पढ़ना हो रहा है, तो ये क्या हो गया, एकर्मक क्रिया हो गया। वहीं सकर्मक, सॉरी द्विकर्मक क्रिया क्या है, जिस वाक्य में क्रिया के साथ दो कर्म प्रयुक्त हो, यानी कोई शब्द है सॉरी कोई वाक्य है जिसमें दो काम हो रहे हो, वो क्या कहलाएगा? द्विकर्मक क्रिया कहलाएगा। देखिए कैसे, अध्यापक छात्रों को कंप्यूटर सिखा रहे हैं। क्या सिखा रहे हैं? कंप्यूटर। तो ये हमारा कंप्यूटर और सिखा रहे ये क्या हो गया? दो काम है एक साथ कर रहे हैं, छात्रों को कंप्यूटर सिखा रहे हैं। दो काम हो रहा है, किसको सिखा रहे हैं? छात्रों को। क्या सिखा रहे हैं? कंप्यूटर सिखा रहे हैं। हम आपसे बोले थे ना कि कर्म की पहचान कैसे की जाती है? प्रश्न पूछ के। प्रश्न पूछ के जो उत्तर मिले वही हमारा कर्म होता है। तो अध्यापक किसको सिखा रहे हैं? छात्र को। क्या सिखा रहे हैं? कंप्यूटर सिखा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे तो यहाँ पे हमारा ये क्या हो जाएगा? एक कर्म हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे कंप्यूटर हमारा क्या हो जाएगा? दूसरा कर्म हो जाएगा। तो हुआ ना द्विकर्म, क्रिया के साथ दो कर्म प्रयुक्त हो उसे हम लोग क्या कहेंगे? द्विकर्मक क्रिया कहेंगे। ठीक, समझ में आ गया? चलिए अब देखते हैं प्रयोग या वो तो हम लोगों ने किसका भेद देखा? अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया किसके आधार पे था? कर्म के आधार पे था। अब क्रिया का दूसरा भेद है प्रयोग या संरचना के आधार पर। ठीक है, प्रयोग या क्रिया का दूसरा भेद क्या है? प्रयोग या संरचना के आधार पर। ठीक है, क्या है? संयुक्त क्रिया। पहला क्या है? संयुक्त, जैसे नाम से ही प्रतीत हो रहा है, जुड़ा हुआ। तो क्या लिखा है इसकी परिभाषा? जब क्रिया दो या दो से अधिक क्रियाओं के मेल से बनती हो, यानी कोई वाक्य है उसमें एक क्रिया के अलावा बहुत सारी क्रियाएं हैं, उसको हम लोग क्या कहेंगे? संयुक्त क्रिया कहेंगे। जैसे मैंने पत्र लिख दिया, लिख दिया, ठीक है, ये भी क्या है? क्रिया है। दिया भी क्या है? क्रिया है। ठीक है, तो लिख दिया, ठीक है, तो ये क्या हो रहा है? दो ठो काम हो रहा है, लिखना देना, दो का कर्म है, दो काम हो रहा है, लिखना और दिया, तो ये क्या हो गया हमारा? संयुक्त हो गया। यानी एक वाक्य में क्या है? दोनों आए हैं, तो पहला ये क्रिया हो गया, दूसरा ये क्रिया हो गया। परिभाषा क्या कह रही है? दो या दो से अधिक क्रियाओं के मेल से क्या बनता है? संयुक्त क्रिया बनती है। वह खाने लगा, वह खाने लगा, यहाँ पर भी दो है, खाना और लगना। ठीक है, इसको ऐसे समझिए, यहाँ पे हम लोग क्रिया, अगर कोई वाक्य दिया है, क्रिया छाटने को दे कि इस वाक्य में क्रिया छाटी और क्रिया का नाम बताइए, तो कौन कौन सी क्रिया है? लिखना और दिया, ये दो क्रिया है। उसके बाद खाने लगा, ये भी दो क्रिया है। कूद पड़ा, ठीक है, तो ये क्या है? दो क्रिया है, इसको हम लोग क्या कहेंगे? संयुक्त क्रिया कहेंगे। ठीक है, किसी वाक्य में बत पूछ पूछे अगर कि संयुक्त क्रिया क्या है तो आप पहचान कर लोगे। वेरी गुड। आगे चलते क्या है? सहायक क्रिया। अब सहायक क्या होता है? सहायक क्रिया क्या होती है? जो क्रिया शब्द मुख्य क्रिया के, मुख्य कोई मुख्य क्रिया है, क्रिया के साथ जुड़कर शब्द के निर्माण में सहायता करती है। ठीक है, सहायक क्रिया वे क्रियाएं होती हैं जो मुख्य क्रिया के साथ जुड़कर शब्द के निर्माण में क्या करती है, सहायता करती है। अब देखिए कैसे, तुम खेल रहे थे, खेल क्या है बच्चों, ये क्रिया है, रहे थे ये भी क्या है, क्रिया है। तो ये रहे थे क्या कर रहा है, मुख्य, ये मुख्य क्रिया हुआ, तो मुख्य क्रिया के साथ जुड़ के क्या कर रहा है, शब्द का निर्माण कर रहा है और वाक्य को बना रहा है। देखिए ये आपको ना उसमें काम देगा, ये सारी चीज़ें जो हैं वो अशुद्ध शुद्ध में आपको बहुत काम देगा, इसको याद रखिएगा। और अच्छे से क्रिया वाला क्रिया कारक, ठीक है, क्रिया कारक लिंग वचन, ये सारी चीज़ें आप ध्यान से पढ़िए, ये आपके बहुत आगे आने वाले टॉपिक में भी काम देगा, ठीक है। तो देखिए क्या है, तुम खेल रहे थे, तो इसमें मुख्य क्रिया क्या है, मुख्य मुख्य क्रिया क्या है बच्चों, मुख्य क्रिया है इसमें खेलना, खेलना, ठीक है। यहीं पे क्या कर रहा है, कोई जो है वो जुड़ रहा है, क्या रहे थे, रहे थे ये क्या है, ये भी क्रिया है। तो क्या कर रहा है कि मुख्य क्रिया के साथ जुड़ के, मुख्य क्रिया के साथ जुड़ के शब्द का निर्माण कर रहा है, यानी वाक्य क्या हो रहा है, इससे इससे वाक्य पूर्ण हो रहा है, वही हमारा क्या हुआ, सहायक क्रिया। यानी वाक्य के निर्माण में मुख्य क्रिया के साथ जुड़ के जो सहायता करे उसे हम लोग क्या कहेंगे, सहायक क्रिया कहेंगे। अब ये वाक्य दे दिया कि वे हंस रहे थे, अब इसमें पहचान करिए, पूछ दिया, अब इसमें पहचान करिए कि मुख्य क्रिया क्या है और सहायक क्रिया क्या है। तो मुख्य क्रिया हंस रहे थे, वहीं घर जाता हूँ, सॉरी ये जाता हूँ, ये क्या है बच्चों, ये हमारा सहायक क्रिया का उदाहरण है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं तीसरा क्या है, प्रेरणार्थक क्रिया। जिन शब्दों के माध्यम से, जिन शब्दों के माध्यम से पता चलता है कि कर्ता स्वयं कार्य ना, कार्य ना करके कोई वाक्य है उससे ये पता चल रहा है कि जो कर्ता है, कर्ता यानी जो काम कर रहा है, वह स्वयं ना करके, वो खुद ना करके किसी अन्य को कार्य करने के लिए प्रेरित कर रहा, तो उसे क्या कहेंगे, प्रेरणार्थक क्रिया कहेंगे। अभी जस्ट पहले जब हम आपको प्रेरणार्थक धातु पढ़ाए थे तो हम आपसे कहे थे ना कि वो प्रेरित करता है कार्य को करने के लिए, तो वही प्रेरणार्थक क्रिया क्या होगा, जिन शब्दों के माध्यम से पता चलता है कि जो करता है, जो काम कर, करता क्या होता है, जो काम को करे, कर्म करे, कार्य स्वयं ना करके किसी अन्य से कर, को प्रेरित करता है कि तुम ये काम कर दो, वही क्या होगा, प्रेरणार्थक क्रिया। जैसे हम हैं, हम आपसे कहे कि बच्चों ये काम, ये पुस्तक जो है, ये पुस्तक आप पढ़, आ, मेरी ये पुस्तक है, इसको आप पढ़ लीजिए, ठीक है। तो क्या है, हम आपको प्रेरित कर रहे हैं पढ़ने के लिए, बस वही है प्रेरणार्थक क्रिया, ठीक। अब एग्जाम्पल देखिए, मैंने नौकर से काम करवाया, यहाँ पे कर्ता कौन है, कर्ता मैंने है, क्या है, नौकर कौ, कौन है, कोई अन्य व्यक्ति है, उससे क्या करवा रहे हैं, काम करवा रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण हो गया। देखिए कैसे, राम ने राधा से पत्र लिखवाया। राम क्या है, कर्ता है, ठीक है, वो किसी अन्य को कार्य करने के लिए प्रेरित कर रहा है, यानी राम जो है वो करता है, वह स्वयं काम ना करके, वह स्वयं कार्य ना करके किसको प्रेरित कर रहा है, राधा को प्रेरित कर रहा है। क्या लिखने के लिए, पत्र लिखवाने के लिए। आया समझ में? ठीक है। अगर ऐसे वाक्य दे दिया रहे, ठीक है, जिसमें कर्म तो हो रहा है, कार्य तो हो रहा है, लेकिन किसी दूसरे के प्रेरित से हो, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, प्रेरणार्थक क्रिया। जैसे मैंने नौकर से काम करवाया, करवाया, लिखवाया, पहनवाया, वाया, वाया, वाना जो शब्द है, किसी शब्द में वाना या वाया जुड़ जाए तो ये कौन सी क्रिया होगी? किसी क्रिया में वाया या वाना जुड़ जाएगी तो वो कौन सी क्रिया होगी? वो प्रेरणार्थक क्रिया होगी। ठीक है, यहाँ पे लिख लीजिए वाना या वाना या वाया जुड़ने पर, जुड़ने पर कौन सी क्रिया होगी? प्रेरणार्थक क्रिया होगी। ठीक है, क्रिया के साथ अगर वाना वाया जुड़ जाते हैं तो ये कौन सी क्रिया हुई? प्रेरणार्थक क्रिया हुई। गुड। अब चलते हैं चौथा क्या है, पूर्वकालिक क्रिया। पूर्व मतलब जैसे नाम से ही प्रतीत हो रहा है, हो चुका हो। देखिए क्या है, जिन क्रिया शब्द को मुख्य क्रिया से पूर्व किया जाता है, मुख्य क्रिया हम आपको बताएं, ठीक है, उससे पहले किया जाता है। अथवा इस चीज से समझिए, जब कर्ता एक क्रिया को समाप्त कर ले और दूसरी क्रिया आरंभ करे, कर्ता है यानी हम जो काम कर रहे हो, हम एक काम कर चुके हैं और फिर दूसरा काम करे, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, पूर्वकालिक क्रिया कहेंगे। एग्जाम्पल देखिए, मोहन पढ़कर खेलने चला गया। मोहन पढ़कर, ठीक है, मोहन पहला क्या काम कर रहा है कि वो पढ़ रहा है, उसके बाद वो क्या कर रहा है, खेलने चला गया। ठीक है, यानी एक कार्य को पूर्ण करके वो दूसरा कार्य कर रहा है, तो ये वाक्य कौन सा हो गया, पूर्वकालिक क्रिया। जैसे यहाँ देखिए, भो, सीता भोजन करके सो गई। सीता ने पहले क्या किया, कौन सा काम किया, कौन सी क्रिया की, भोजन किया, उसके बाद वो सो गई, यानी सोना क्या है, ये दूसरी क्रिया है। समझ में आया, पूर्वकालिक क्रिया क्या होती है, मोहन पढ़ के खेलने चला गया। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे क्रिया की पहचान करने को बोले तो पढ़ना और खेलना, ये दो क्रिया है। भोजन सो गई, ये क्या है, भोजन करके सो गई, ये क्या है, क्रिया हो रही है, दो क्रिया है, तो ये क्या हो गया हमारा पूर्वकालिक क्रिया, यानी एक क्रिया करने के बाद दूसरा क्रिया आरंभ करना, तो वो क्या कहलाता है? पूर्वकालिक क्रिया। ठीक, अब चलते क्या है? नाम बोधक क्रिया। अब नाम बोधक क्रिया क्या है? संज्ञा अथवा विशेषण के साथ, संज्ञा अथवा विशेषण के साथ क्रिया जुड़ने से नाम बोधक क्रिया बनती है। यानी कोई शब्द है, वो संज्ञा है, उसके साथ अगर क्रिया जुड़ गई तो वो क्या हो गया? हमारा नाम बोधक क्रिया हो गया। वहीं अगर कोई शब्द है, विशेषण है, ठीक है, उसके साथ क्रिया जुड़ गई तो वो क्या हो बन गया? हमारा नाम बोधक क्रिया। देखिए कैसे, संज्ञा क्या है हमारा? लाठी है, कोई वस्तु है। मारना क्या है? क्रिया है, तो यानी कि जो लाठी मारना क्या है? जुड़ गया, तो ये कौन सी क्रिया हुई? नाम बोधक क्रिया। वहीं संज्ञा रक्त खौलना क्या है? हमारा क्रिया है, ये दोनों मिलके क्या बन गए? रक्त खौल लाना, ये कौन सी क्रिया कहलाएगी बच्चों? नाम बोधक क्रिया कहलाएगी। विशेषण क्या है? दुखी पीला, हम बताया था ना, विशेषता बताए, गुण या दोष, ठीक है। तो दुखी होना क्रिया है, पढ़ना क्या है? क्रिया है, ये दोनों जुड़ गए तो क्या बन गए हमारे? नाम बोधक क्रिया। देखिए दुखी होना, पीला होना, ये वाक्य अगर, वाक्य में अगर दुखी होना, पीड़ा होना लिखा, आ, आ, पीला होना, सॉरी पी, पीला होना लिखा रहे और आपसे पूछे कि पीला होना, दुखी होना, ये कौन से वाक्य हैं, कौन सी क्रिया है, तो आप क्या बताओगे? नाम बोधक क्रिया बताओगे। गुड। उसके बाद क्या है लास्ट? क्रियार्थक संज्ञाएं। क्रियार्थक संज्ञाएं क्या हैं? देखिए, जब कोई क्रिया, जब कोई काम संज्ञा की भांति प्रयोग में लाई जाती है उसे हम लोग क्या कहेंगे? क्रियार्थक संज्ञा कहेंगे। यानी संज्ञा जो है वो संज्ञा की भांति, संज्ञा के ही तरह क्रिया का अगर हम लोग प्रयोग करते हैं तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? क्रियार्थक संज्ञा कहेंगे। जैसे टहलना, टहलना क्रिया है, ये किसके भांति प्रयोग हो रहा है? संज्ञा की भांति। टहलना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, तो क्या है? क्रिया जो है वो किसकी भांति प्रयोग हो रहा है? संज्ञा की भांति। वहीं देश के लिए, देश के लिए मरना कीर्तिदायक है। मरना क्या है? क्रिया है, किसकी भांति प्रयोग हो रहा है बच्चों? ये संज्ञा की भांति। ठीक है, समझ में आया क्रियार्थक संज्ञाएं क्या होती हैं? जो क्रिया, जो क्रिया संज्ञा की भांति प्रयोग हो, जिस वाक्य में क्रिया संज्ञा की भांति प्रयोग में ली जाती है उसे हम लोग क्या कहते हैं? क्रियार्थक संज्ञाएं कहते हैं। वहीं पे नामबोधक क्या है? संज्ञा के साथ अगर क्रिया मिल जाए या विशेषण के साथ क्रिया मिल जाए उसको हम लोग क्या कहेंगे? नामबोधक क्रिया। तो ये रही आपकी क्रियाएं। क्रिया कंप्लीट हो गया ये चैप्टर। ठीक है, एक बार रिवीजन कर ले, चले बस शॉर्ट शॉर्ट में समझते हैं कि क्या है।
हाँ तो क्या है ये देखिए, क्रिया क्या है, जिस शब्द में किसी काम, क्रिया यानी काम, ठीक है, जिस शब्द से किसी काम का करना या होना बोध हो उसे हम लोग क्या कहते हैं, क्रिया कहते हैं। जैसे रश्मि का दौड़ना, यहाँ पे दौड़ना क्या है, क्रिया है। मोहन पुस्तक पढ़ता है, यहाँ पे पढ़ना क्या है, क्रिया है। वहीं दूसरा देखिए, धातु क्या है, जिस मूल शब्द से क्रिया बनती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, धातु कहते हैं। जैसे दौड़, जा, खेल, ये सब क्या है, धातु हैं। वहीं धातु के अंत में ना जोड़ देते हैं तो वो क्या बन जाता है, क्रिया का साधारण रूप बन जाता है। जैसे जा से जाना, ठीक है। वहीं पे धातु के प्रकार हम लोगों ने देखा कितने प्रकार हैं, दो हैं, मूल धातु और यौगिक धातु। मूल धातु वे धातु जो स्वतंत्र होती हैं, यौगिक धातु ये जो है वे स्वतंत्र नहीं होती हैं, इनके निर्माण में किसी न किसी प्रत्यय की आवश्यकता होती है। यौगिक धातु कितने प्रकार की होती है, तीन। कौन कौन सी, पहला प्रेरणार्थक है, दूसरा यौगिक है और तीसरा क्या है, नाम धातु। प्रेरणार्थक जैसे नाम से ही प्रेरित करता है, किसी कार्य को प्रेरित करता, तो कोई शब्द है, कोई शब्द क्रिया है, वो किसी कार्य को प्रेरित करने वाला दिख रहा है, उसको हम लोग क्या कहेंगे, प्रेरार्थक धातु कहेंगे। जैसे उठना, उठाना, उठवाना। उठवाना क्या है, यानी हम किसी को प्रेरित कर रहे हैं, एक शब्द किस किस लिए प्रिय प्रतीत, कैसा प्रतीत हो रहा है, किसी दूसरे के द्वारा कराया जाना वाला ना, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, प्रेरार्थक धातु कहेंगे। वहीं पे यौगिक पता है आपको, दो दो धातुओं से मिलकर बनता है, नाम धातु, संज्ञा या विशेषण से बनने वाले धातु को हम लोग क्या कहेंगे, नाम धातु। क्रिया के कितने प्रकार हैं, क्रिया के, के क्रिया को कितने भागों में बांटा गया है, दो भागों में, कौन कौन सा, कितने, कितने आधार पर बांटा गया है, दो आधार पर, कर्म और रचना के आधार पर। कर्म के आधार पर कितने प्रकार के हैं, दो, सकर्मक और अकर्मक। और रचना के आधार पर, रचना के आधार पर कितने, पांच भागों में, पांच या छह भागों में, पांच भागों में सॉरी, वो जो क्रिया क्रियार्थक संज्ञा है वो उसका भाग नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या है ये, अकर्मक क्रिया क्या होती है, जिसमें कर्म जुड़ा ना हो, सकर्मक क्रिया जिसमें कर्म जुड़ा हो, एक कर्मक जिसमें एक ही कर्म हो, द्विकर्मक यानी जिसमें दो कर्म हो रहे हों, ठीक है। ये हमारा क्या होगा, कर्म के आधार पे हो गया, ठीक है। अब हम लोग कर्म कैसे पहचानेंगे, कौन करने पे अगर कोई उत्तर मिल रहा है, प्रश्न करने पर अगर उत्तर मिल रहा है वही हमारा कर्म होगा। और सकर्मक अकर्मक कैसे पहचानेंगे, वही अगर उत्तर मिल रहा है तो हमारा सकर्मक है, नहीं मिल रहा है तो अकर्मक है। प्रयोग व संरचना के आधार पर क्या संयुक्त क्रियाएं, जब दो दो क्रियाएं मिलती हैं तो कौन सी क्रिया होती है, संयुक्त क्रिया। जैसे वह खाने लगा, यहाँ पे खाने लगा दो क्रियाएं हैं, ठीक है। दूसरा क्या है, सहायक क्रिया, जो मुख्य क्रिया के साथ जुड़कर शब्द का निर्माण करे। जैसे खेल रहे थे, रहे थे, खेल क्या है, मुख्य क्रिया है, उसके साथ क्या कर रहा है, रहे थे जुड़ के शब्द निर्माण कर रहा है। प्रेरणार्थक क्रिया क्या है, जिन शब्दों के माध्यम से पता चलता है कि कोई कर्ता जो है वो स्वयं कार्य ना करके किसी और से करवा रहा हो, किसी और को प्रेरित कर रहा हो। जैसे मैंने नौकर से काम करवाया, यहाँ पे मैंने क्या है, करता है, नौकर क्या है, कोई दूसरा अन्य व्यक्ति है, उससे उसको हम लोग प्रेरित कर रहे हैं काम कराने को, क्रिया करने को। वहीं पूर्वकालिक क्रिया, जब क्रिया, एक क्रिया कंप्लीट हो जाती है, एक क्रिया पूरी हो जाती है तो दूसरी क्रिया आरंभ करते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं? पूर्वकालिक क्रिया। जैसे सीता भोजन करके सो गई, पहले सीता क्या की, कौन सा काम की, भोजन की, फिर उसके बाद वो सोई। ठीक, उसके बाद नाम बोधक, वही संज्ञा अथवा विशेषण के साथ क्रिया का अगर आ, क्रिया का प्रयोग होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? नाम बोधक कहते हैं। क्रियार्थक संज्ञाएं, जब कोई क्रिया संज्ञा की भांति, जो क्रिया है वो संज्ञा की भांति क्या हो, प्रयोग हो, उसे हम लोग क्या करते हैं? क्रियार्थक संज्ञाएं कहते हैं। ठीक है, तो ये रही क्रिया, आपकी क्रिया कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर जो है वो वाक्य और वाच्य रहेगा। ठीक है, तो आपको इसमें से कुछ भी अगर डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, हमारे Telegram ग्रुप पे जुड़िए और वहाँ से आप पूछ सकते हैं हमसे। ठीक है बच्चों, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए। ठीक है, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।